दिखाई दे रही है और कहां बीजेपी पिचड रही है? चलिए रही है रविंद्र आप हमारे साथ हमारे समधाता गुर्खपुर से भारेंद दूबे भी हमारे साथ जुड़ गये हैं हरेंद रभी वहां कितने राउंड की हो चुकी है काउंटिंग और क्या अपडेट है आपके पांच विरांतबा की पांच अस्तानों पर गलना की आपको बता है कि आप लाप इसरे राउंड की चाहना हो चुकी है और तीसरे राउंड में बीज़पी प्राइस विरांतबा में चल लई है रही है विज़पुर ग्रामिर और गोरफफुर अगय चल रही है यह सो तीजरे राउंड का रुजान है अभी रुजान और देखने को मिलेगा हरें बड़ा उलट फिर इनी रुजानों की बीच हम इलाबाद की पूलपूर सीट पर देख रहे हैं पहले बीजेपी बड़त बनाय हुए थी अब समाजवादी पार्टी प्रत्याशी ने आइसे बूत बाकी हैं जहां पर जात इसका मसरण जो देख करके सपा और बस्पा ने जड़ बंदन किया अभी वह बूत और उन फेसरों का भी नहीं कुला है अभी तीसरे राउंड किये जो गरना हुई है यह अभी आगे और इसका रुजान देखने को मिलेगा जो जातिक पर इबियम में बोटों की काउंटिंग अभी शुरू नहीं हुई है कि अबी नहीं गौर्फूर में एबियम की काउंटिंग तुन हो गई है एबियम की काॉंटिंग इसरे राउंड की आपको मैं अब्देट बता रहा हूं रवेंद्र यहां पर कितने राउंड की अभी काउंटिंग हो चुकी है रवेंद्र भी हमारे साथ है रवेंद्र यहां पर जो है अगर विधान सभाव में तरीपन अपर विधान सभाव में तीन राउंड की काउंटिंग हो चुकी है अभी जो पूरा अगर विधान सभाव की बार की जाए तो इसमें पर्वेंद्र बीच बेहत कांटी की टककर है नतीजा किसके पक्ष में जाएगा हाला कि उसके लिए इंतिजार करना होगा लेकिन जो रुजहान सामने आ रहे हैं जो तेजी के साथ परिवर्तन दिख रहा है इस्थिती में कभी बीजेपी आगे फिर कभी समाजवादी पार्टी अभी आगे चल रही है ये संकेत है कि अभ लोगों के बीज जा कर आपने उनको भापने की कोशिश की होगी हम इंतिजार कर रहे हैं लेकिन उससे पहले रुज़ान आपने भी देखे जनता का मूड आपने भी देखा क्या लगता है उससे क्योंकि फूल पूर लोकसभा सीट पर जो उलट फेर रुज़ानों में अभी दिखाई दे रहा है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए चिंता बढ़ाने वाला है यहां की सिती क्या कहती है हम बताना चाहेंगे कि इस तरीके से मतदान के देन में जनता ने अपनी जागरूता दिखाई और यहां के मतप्रतिशत आए उससे बीजेपी में खलवली को मत गई से लेकिंग साम आठ बजे के बाच एक होई जीला दिखाई गोरेकूर ने अपने हावाले से कि अब होए था कि अभी मतदान कंगा पर चल लायते इसलिये मत प्रतिसत को 47 प्रसेंट कर दिया और उसके बाद एक दिन के बाद प्रिसक्षणी ओई इसकुतनी के बारेकूर प्रतिसत कर दिया गया तब कही निदे जनता के बीच में एक है कि जनता जिना प्रतासान उलट लेकिन जनता बना चुकी थी और मन से इजबार मतदान की है सही नहीं या जनता सोच रही है कि इजबारता को पल्टेगा लेकिन अब माते अब उस्ताम तक जैसे ही काउंटिंग खात्म होगी और रिजेल्ट आएगे तभी कुछ नेड़ा हो पाईल कि जनता के बदल करने की जनता चंदर शुकुकू के और चर्चा चल लए थी उससे कहीं जाहिर होता कि भीजेटी आभी आर्टी हुई नजर आईगी लेकिन नहीं ऐसा नहीं है चीन विजान समाहों में विजेटी आगे चल लेए जो विजान समाह में विजेटी पीछे है तो कहीं जब जहात करण क जहां जात करण को देखते हुए समाधवादी पार्टी ने मिशाथ समाध को इकर देखर के मैदान में उतारा है तो जब उसके बेल्ड का खूलेगा तो कहीं जाहीं समाधवादी पार्टी अपनी परद बनाएगी रही अनेंद्र आप वहां पर रवेंद्र यहां पर बहुत कम वोटिंग परसंटेज रहा उसको देखते हुए रवेंद्र किसके लिए मुश्किले जादा पैदा होती है बीजेपी जिसका पहले से यहाँ पर कबजा था या फिरोधी पार्टीया जो साथ आए बीजेपी क कि रोकने के लिए किसके लिए खत्रे की घंटी तो पूर्पर में कम रहा है उसका कहीं नहीं कहीं खाना जाए हाला कि इन विदान सबाव में विदेटी अभी आगे है जो वर विदान सबाव की बार की तो तो इसमें आगे चल लए है कि जिस तरिके से रुज़ान आ रहे हैं उसके लग रहा है कि कहीं नहीं कहीं को नुक्तान हो सकता है या नुक्तान अभी के रुज़ान को बेचते हुए जो माना जा रहा है कि अभी विदेटी नुक्तान में विदेटी नुक्ते से वोतिंटेज को कम रहा है अगर विदान परसंटेज सब्सक्राइब दोनों का बहुत बशुक्री आप लगातार वहां पर बने रही अपडेट के लिए हम फौरण आपके पास आएंगे लेकिन इस बीच बता दे कि समाचा प्लस पर बीजेपी के प्रवक्ता चंद्रमोहन ने क्या कुछ कहा गोरकफर पूलपुर उप्चनाप पर बीजेपी के प्रवक्ता बोले का कि दोनों जगा बीजेपी की जीत होगी हमारी सरकार बेतर काम कर रही है हमारे नेत्रतों पर जन यह माना जा रहा है क्योंकि बहुत सारी चीज़े कही जारी और कहा जा रहा है कि भार्तिय जंता पार्टी को अपेच्छित सफलता नहीं मिलती है तो जो एक गड़ बंधन की धुंदली सी तस्वीर पहले इससे देखी जा रही है वो तस्वीर बिल्कुल साफ हो जाएगी नहीं देखे सफलता भार्चनता पार्टी को ही मिलेगी क्योंकि बार्चनता पार्टी के कारिकरता उन्हें परिश्रम किया डॉक्टर महनाद पार्णे जी के नेत्वत्त में बार्चनता पार्टी को सफलता इसलिए मिलेगी क्योंकि हमारे पास सन्यासी नेत्वत्त है योग ज़नता मानने वाली जनता है, उत्वाद की एचांवानी जनता है, वह जाती बात की राजनीती से आज ये जा चुकी है, और उनोंने उत्त्ये प्रदेश की जनताने दोहजार कोज़े की लुगसवा चुनाब, 2017 की बिदान सबा सबचुनाब, 2017 की निकाए चुनाब, मैं यह सिर्द करके दिखाया, भी सिकंद्रा का उप्चुनाब हुए, उसमें भी यह सिर्द करके दिखाया, कि उत्ताप्रदेश को अपना ने्टवत एन जन्न नेता उत्ताप्रदेश में मिल गए और एक भारतिय जन्ताप्रवं की नित談 है बीजपी प्रवाग्ता का प्रदेश की सरकार ने काम किया है वैसे में लोगों का भरोसा जगा है और इस चुनाओं में भी जो लोग है वो बीजेपी की पर रफिन जाएंगे तो बीजेपी की प्रवक्ता डॉक्टर चंद मोहन जीत का दावा करते हुए लेकिन उधर रुजहान जो है वो कही ना कहीं बीजेपी के लिए मुश्किलें दिखाते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि गोरकपुर में तो बीजेपी आगे चल रही है हालकि इस रुजहान में भी परिवर्तन हो सकता है क्योंकि अभी कई राउंट की काउंटिंग बाकी है वही फूलपूर उप्चुनाप की बात की जाए फूलपूर लोकसवासीद की बात की जाए तो वहाँ पर बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी होती हुई साफ तौर पर दिखाई दे रहे हैं क्योंकि वहाँ बीजेपी जो थोड़ी देर पहले तर बरत बनाये हुए थी अब वहाँ पर बीजेपी पीछे चल रही है समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी वहाँ आगे चल रहा है डिसक्शन के लिए सभी खास मरमान हमारे साथ जुड़ चुकि है हमारे साथ कॉंग्रëस के नेता आसिर बिज्वी जूड़ चुकिये हैं इसके लावा समाजवादी पार्टी के नेता तारीक एहमद हमारे साथatus बीजेपी नेता अनिता अगरवाल भी हमा स्टम 드디어 का जनायों देश कि हम हाशने को जनता की हार जीठों मानते हैं इसलिए हम्हैं करते लिए की सब्सक्राइन सब्सक्राइब हुआ सब्सक्राइब अब करना पर जो हैं इथा धाल रुटोर जगा सब्सक्राइब सबसे बड़ी बात है कि हम लोग बंता काकार करते हैं मैं दॉल लगातार बने अभी नाश थोड़ा सा चौक आता है क्योंकि एक वो सीट है जिस पर योगी आदित्यनाद का कबजा रहा है पांच बार से वो सांसद रहे गोरक्षनाद पीट का ही कोई उम्मीदबार वहां से खड़ा होता रहा है हाला कि इस बार नहीं हुआ दूसी तरफ केशे प्रसाद मौर्या की खादी की हुई सीट है आखिर क्यों इतना बीजेपी को संखर्ष करना पड़ रहा है बिल्कुल गायत्री देखिए अगर हम गोरकपूर की बात करें तो गोरकपूर में भी भार्ती जंदा पार्टी बहुत बड़े अंतर से आगे नहीं चल लिए है बहुत नामोली अंतर से भार्ती जंदा पार्टी आगे चल रही है अब फुल्पूर की बात करें तो फुल्पूर में पूरी तरीके से शुरुवाती दिख रही है जाहिर सी बात है कि जो वोटिंग का परसेंटेज जो रहा था इस चुनाओं में और जैसा की कयास लगाया जा रहा था कि जिस तरीके से वोटिंग का परसेंटेज कम हुआ है ये बीजेपी के लिए अच्छी बात नहीं है अला कि बीजेपी रेता इस बात को सरे से खारिज जरूर करते रहे कि वोटिंग परसेंटेज का कोई असर नहीं पड़ेगा और ये तनी तरक और ये दलील दी जा रही थी कि उप चुनाओ जो बाई एलेक्शन होता है उसमें आम तोर पर समामी निर्वाचन से जो पुलिंग परसेंटेज होता है वो कम होता है लेकिन गातिया पो बताना चाहूंगा कि जब 11 मार्श को वोटिंग चल ली थी तो उस दूम में खोद गोरखपूर मे के अंदर लेकिन उस दिन गोरखपूर शहर की जो तमाम मद्दान केंद्रे थे वहां पर गीने चुने मद्दाता पहुंची अगर और अगर गामीड शेत्रों चाहिए हम कंपियर रंज की बात करें प्राइज की बात करें और जो दूसरे विदान समश्यत्रे हैं वहां पर पोलिंग परसेंटेज बढ़ता है तो वो बीजेपी के फिवर में जाता है लेकिन अगर 45-50 से कम वोटिंग होती है तो बीजेपी की चिंता वाली बात हो सकती है और निश्यत तोर पर जो शुरुवाती रुजहान देखने को मिले हैं चाहे गोरखपूर के हो या बादी पार्टी और बहुजन सवास पार्टी के वोटों को भी मिला लिए तो उससे दो लाग से ज़्यादा वोटों का अंतर था तो कह सकते हैं कि यह शुरुवाती रुजहान है हाला कि अभी कई राउन की मद्रणा जारी है लेकिन जिस तरीके से खुलपूर में भारते जनता पिशर्टी भारते जनता पार्टी पिशर्टी हुई दिख रही है यानि अविनाश एक बड़ा फाक्टर रहा है कि जनता का वोटिंग के लिए अपनी सहभागीता ना निभाना इस नतीजों पर एक बड़ा प्रभाव डालता हूँ नजर आ रहा है लेकिन समझ नही आता विनाश के आकिर जनता बूत तक पहुंची क्यों नहीं योगी सरकार की नीतिया पसंद नहीं आई या सफा बसपा का साथ पसंद नहीं आया अगर हम सिर्फ गोरखपूर की बात करें गायती तो दो चीजे हैं गोरखपूर में जो शहरी मद्दाता थे इस बार उन्होंने वो उत्सा नहीं दिखाया जो इससे पहले के चुनाओं में वो दिखाते राएं हैं जिस मद्दान के इंदर पर उस दिन में मौजूद था वहां तमाम जो मज से जुड़े हुए लिफ जो मज से जुड़े हैं वहां पर पहुंचे मैंने उन से यह जानना चाहा कि आखिर इस बार नद्दाताओं में इतना कम उत्सा देखने को की मिल रहा है कैमरे पर आपको बदाना चाहा है गयती की कैमरे पर दो से तीन ऐसे पर दो से जुड़े हुए थे उनका साथ तर पर यहीं कहना था कि एक परंपरा रही है कि यहां का जो प्रतनिधी होता था वो मज से चुनकर जाता था चाहें अवैदिनाद की बात करें या फिर उसके बाद उनके उत्रादिगारी थे योगी अधितनाद की बात करें लेकि पुलपुर की बात एक साल का वक्त होने को है और जिस तरीके से जो दावे किये जाते रहे हैं भरते जिंटापाडी की तरफ से की विकास की हमने गंगा बहाई है या जो तमाम योजनाय शुरू की गई है उसका सीधाल आप जनता को मिल रहा है तो ये तमाम चीजे हैं जिसको में थे प distractions कि ज Dann के कि मैंकिर और वह शु कुष्ण काट उस दिन मतां किंद्रों पर देखी कि शहरी मदाता कर सकते हैं कि उथ्सा देखने को मिल्हां चाहिए था वो धसाथ देखने को नहीं मिला फूलपूर की बात करें तो फूलपूर भी हाई प्रोफाइल सीट है उप मुख्यमंत्री की सीट है केशव प्रसाब मौरिया की उससे पहले भी पंडिश जवाहर नेहरू जैसे कब्दावर जो देश के प्रथन प्रधान मंत्री थे वहां से चुनाव लड़ चुके थे तो कुछ अगर बात करें वहां के भी ग्रामेड अंचलों में आगर इलारकों में कह सकते हैं कि वोटिंग का फसेंगए थोड़ा सा सही था लेकिन फॉल पूल पूर की बात करें तो वहां भी कुछ कमोब्रेश स्थिति गोरखपूर शहर जैसा था और मैं बार बार कहा हुए यह वो इस्थिती है जो की बीजेपी के लिए चिंटा की बात साबित हो सकती है। बिल्कुल, हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार प्रमोध गोस्वामी भी जुड़ गए हैं। प्रमोध जी आपके पास आना चाहूंगी, रुझान जो सामनी आये हैं, उस पर आपका रियाक्शन की आएगे, कितनी बड़ी मुश्किले बीजेपी के लिए साबित हो सकती है। जल्दबाजी हो जाएगी, लेकिन हाँ अभी आपके जो सम्वादाता ये कह रहे थे अविनाश जी, शायद ये बात सही है, गुरभपूर के परिपेक्ष में भी और पूलपूर के में भी, पूलपूर में जिस दन से जो सपा बसपा का गगंदन है वह वहाँ प्रवादी है, चुकि वहाँ वहाँ पर पटेलों, मुस्लिम और ब्रामर भोड भी वहाँ हैं ठीठा, लेकिन जो वहाँ शेहरी चेह, सबसे जाज़ा 37. सम्थिंग उपूलपूर में मदान हुआ है, और ये एक उपमुक मंत्री के लिए प्रतिस्था की बाजपा के लिए प्रतिस्थ लस्टर के साथ बराबर चुनाओ वर वही रहे हैं, तो ऐसी स्थिक में अगर भारती जन्ता पार्टी मत दाताओं को भी बाहर नहीं ला पाई, तो शायद ये मैं समझता हूँ कि ये भारती जन्ता पार्टी के लिए चिंता का विशह है, और जिस दंग से बस्पा और सपा का घठबंदन वहा हुआ है, वो घठबंदन मुझे लगता है कि वो एक बरत बना हुए है, अभी लगबग तीन चरणों की जो मदान पूरी हुए है, उसमें करीब पंधरा सो बोटों से करीब घठबंदन का प्रत्याशी आगे था इस से पहले वो तीन हजार के करीब था, काईद अब और उसकी बड़त बढ़ गई होगी, तो मुझे लगता है कि फूलपूर भारती जन्ता पार्टी की सीट के लिए खत्रा नजर आ रहा है, और जैसा कि अभी अभी अभिनास ने ये बात कही कि गुरपूर में, ये बात बिलकुल सच है, कि वहां का भारती जन्त पार्टी घडबंदन वो अपती जगह पर है, लेकिन पीट के वहां बड़ा महत है, वहां जली आधार पर मर्दान कंप पीट के आधार पर मर्दान, तो कि पीट से उसका वहां के मर्दाताओं का, वहां के इसानी लोगों का लगाओं कुछ ज्यादा है, तो वो आप जीपी जीते की, ये सपा, बसपा, माखपा, भाकपा कॉंग्रेस का नापाक गडबंदन जो नीती सिद्धान्त पे ना होकर जाती संप्रदाय, छेत्रियता और सासात जिसको कहते हैं अउसरवादिता पर टिका हुआ है, ये गडबंदन तूटेगा, ये हारेंगे, और बी पहले से अधिक हम पर विश्वास व्यक्त करेगी, जिस तरह से सर, अभी तक की जो रुजहन आ रहे हैं पूर्पूर की सिद्धे, आपको लगता है कि केशों मौरा जी किसी इठेद लोग प्रिता पर कहीं नहीं कोई संप्रदाय है, नहीं, बीजेपी में व्यक्ति कहां च एक साथ एक जुटता के साथ में काम करती हैं, किसी जगे को किसी विशेश व्यक्ति विशेश से जोड़ना उच्यत नहीं है… केश्य प्रशाद मौर्या की लोगपृता से न जोड़ें क्योंकि व्यक्ति नहीं बलकि पूरी पार्टी काम करते हैं लेकिन सवाल पिर यह भी खड़ा होता है कि लेहर की बात हो थी तो मोधी लेहर की बाती जाती और यहां पर व्यक्ति विशेश नहीं और इस बीच एक बड़ी खबर आपको बताते हैं पूर्पूर लोग सबाउट चुनाव में सपा की बढ़त कम हो गई है दूसरा राउंड में समाचवादी पार्टी की बढ़त हुई है कम ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं 150 वोटों से आगे चल रही है सप प्रत्याशी नागेंद्र पटे लेकिन ये जो बढ़त है वो अब थोड़ी सी कम होती हुई दिखाई दी है फूलपूर लोग सबाउट चुनाव में सपा की बढ़त हुई है कम इस वक्त ये बड़ी खबर परपल का देट हम आपको बता रहे हैं दूसरे राउंड में समा दिखातार बने हुए है प्रमोट जी रुझान की बात द्रसल मैं इसलिए कह रही थी क्योंकि गुरखपूर की अगर हम बात करें तो दो लाग से ज्यादा अंतर से वो सीच जीती गई थी योगी आदित्यनाथ की तरफ से लेकिन अभी रुझान में भी सपा और बीजेपी के बीच जादा अंतर नहीं दिख रहा है मैं वही गायत्री की कह रहा हूँ कि ये पूलपूर के और गुरखपूर के दोनों चुनाओ मुझे लगता है कि कई गवर्मेंट की जो एंटी कंवेंसी है वो उसका भी एक प्रभाव है और लगता है कि जिस धंक से गुरखपूर में मात्र शैद 47.7 हुआ है और जबकि पूलपूर में तो मात्र 37% मद्दान हुआ है तो इसलिए मुझे लगता है कि ये सरकार के क्रिया कलापों के प्रति उसका असंतोज भी कहा जा सकता है बाड की चुनाओं परणाम कुछी हो बलही भाजपा दोनों सीटें जीट जाए या गड़बंदन दोनों सीटें जीट जाए लेकिन राजनेतिक दलों के प्रती लोगों की जो एक जुडाओ है वो कम हो रहा है यह और भी चिंता के विशह है तो कि इतने तमाम प्रयासों के बाबजूद अगर मतदान इतना गिर गया है आप अगर देख ले अभी बिहार के और वहां के देख ले वहां मतदान में इतना प्रशक कम नहीं हुआ है यह एक चिंता का विशह है और अगर फूल पूर का चुनाओ यह गठ्वन्दन तारीक एक चोटा सा ब्रेक ले रहे हैं आप बने रही हमारे साथ